तो दोस्तों, ये लोमड़ी उसके शिकार को ढूँढने के लिए इधर उधर जाने लगती है। अरे रे, अभी तो बहुत ही ज़्यादा टाइम भी हो चुका है और अभी तक मेरे को खाने के लिए कुछ भी नहीं मिला है। ये लोमड़ी ऐसा सोच ही रही होती है कि और तभी वो एक बिल्ली को देख लेती है। अरे काफी देर तक की मेहनत के बाद एक बिल्ली नजर में आई है। अभी मैं जल्दी जल्दी जाती हूँ और उसको मार के खा लेती हूँ। और तभी ये लोमड़ी वो बिल्ली पे हमला कर देती है और थोड़ी ही देर में मार देती है और मारने के बाद उसका मांस आराम से खाने लगती है। अरे वाह, आज तो ये बिल्ली का मांस खाने में मजा ही आ गया। एक काम करती हूँ, ये बचा हुआ मांस है वो मैं मेरे घर ले जाती हूँ और बाद में खाऊंगी। ऐसा सोचने के बाद ये लोमड़ी वो बचे हुए मांस के टुकड़े को उसके घर की ओर ले जाती है। थोड़ी ही देर में ये लोमड़ी उसकी गुफा के पास पहुंच जाती है और वो बचे हुए मांस के टुकड़े को वो गुफा के अंदर रख देती है। मांस के टुकड़े को गुफा के अंदर रखने के बाद ये लोमड़ी घूमने के लिए जाने लगती है। वो लोमड़ी को जाने के बाद ये लोमड़ी वो मांस के टुकड़े को चुरा के खाने के लिए उसके पास जाती है और तभी जल्दी जल्दी ये लोमड़ी वो मांस के टुकड़े को खा जाती है और खाने के बाद चुपचाप उसके घर की ओर चली जाती है।